हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Crazy About CAR के एक और फ्रेश वीडियो में। टाइटल और थंबनेल देखकर आपको पता चल चुका होगा कि आज का वीडियो का टॉपिक जो है हमारा वो किसके ऊपर होने वाला है। तो बेसिकली हमने अपनी कार के अंदर जो है आई पी एच के प्रोजेक्टर फॉग लाइट्स डलवाए थे, आपको पता हो। तो उसके जो वायरिंग है उसके अंदर एक प्रॉब्लम आ चुका था। तो बेसिकली हम जो है कोई भी कार जब परचेस करते हैं तो उसके अंदर हम आफ्टर मार्केट कुछ ना कुछ जो है इलेक्ट्रिकल रिलेटेड modification कराते हैं। तो उस वक्त हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और क्या चीज़ हमें इंस्टॉल करवानी चाहिए, उसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करे चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जब भी हम कोई भी कार परचेस करने जाते हैं तो अगर हमारा बजट जो है वो टॉप मॉडल के लिए अलाउ करता है तो तभी हम जो है टॉप मॉडल परचेस करते हैं। बट अगर हमारा बजट कम रहता है तो हम जो है लोअर वेरिएंट के ऊपर भी जाते हैं। तो उस वक्त होता है ये कि जब हम परचेस करने के बाद हम जब ड्राइव करते हैं तो हमें कुछ ना कुछ उसके अंदर modification की रिक्वायरमेंट रहती है। तो उस वक्त फिर हम जो है इसका मतलब कि कोई भी इलेक्ट्रिकल रिलेटेड की modification करा लेते हैं, जैसे कि हेडलाइट्स हो गया या दूसरी भी अलग तरह modification जैसे कि कार के अंदर इंफोटेनमेंट लगा दिया, बेस ट्यूब लगा दिया, वो सारी। तो उसके अंदर जब हम कराते हैं तो मेन एक जो बात है वो आपको ध्यान रखना है, ऑलवेज जो है आपको अपनी कार के अंदर कोई भी काम कराते हो तो उसके अंदर अच्छी वायरिंग का यूज़ करना है, प्लस फ्यूज़ का यूज़ करना है। अभी मैं अगर अपनी कार के अंदर बात करूँ तो बेसिकली मेरी कार के अंदर जो है मुझे जितने modification मतलब कि जितने भी फीचर्स की रिक्वायरमेंट थी वो सारे आते थे। बट जब भी मैं अपनी कार को परचेज़ किया तो उस वक्त जो है कंपनी ने जो इसका टाइटेनियम वेरिएंट है उसके अंदर से इसके जो फॉग लाइट है फ्रंट के अंदर वो निकाल दिया। तो बेसिकली जो फॉग लाइट रहता है वो मुझे जो है मस्ट नीड एसेसरी लगती है, क्योंकि वो जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। मतलब कि कोई भी सीज़न रहती है, हर सीज़न के अंदर जो है वो फॉग लाइट जो रहती है वो काफ़ी काम आता है। तो इसके लिए मैंने जो है अपनी कार के अंदर अपने फॉग लाइट्स के अंदर प्रोजेक्टर जो फॉग लाइट्स आते हैं वो वाले डलवाए हैं। तो उसको डलवाने के करीब डेढ़ साल हो चुके हैं, जो कि मैंने यूज़ भी किया, कोई प्रॉब्लम नहीं आया। उसके बाद हुआ ये कि बीच में जो है एक दो बार इसके मतलब कि जो वायरिंग रहती है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस टाइप का वायरिंग के आगे जो है इसका मेन फ्यूज़ लगा रहता है। तो पहली एक बार जो है मतलब कि डेढ़ साल के बाद ही मैं बात करता हूँ, एक बार इसका फ्यूज़ जो है वो मेल्ट हो गया। तो मैं उसके बाद जो है जहाँ से मैंने ये काम कराया था वहाँ पर जाकर उनको बताया, तो उन्होंने इसके अंदर जो है दूसरा जो फ्यूज़ रहता है वो डाला। बट वो डालने के बावजूद भी इसका अंदर का जो फ्यूज़ है वो बार बार मेल्ट हो रहा था। प्लस इसका जो वायर रहता है, ये इसकी जो मेन पॉजिटिव वायर जो है बैटरी के साथ कनेक्ट रहती है। मैं आपको जो आगे बाहर जाके दिखाता हूँ कि ये कहाँ पर लगा रहता है। तो ये जो है काफ़ी हीट हो रहा था, मतलब कि वायर गर्म हो रहा था, तो इसके कारण जो है बार बार ये फ्यूज़ जो है वो मतलब कि अपना जो फ्यूज़ हो रहा था। तो आप जब भी कोई भी कार के अंदर इलेक्ट्रिकल modification कराओ तो फर्स्ट ऑफ ऑल उसकी सेपरेट जो वायरिंग रहती है वो ज़रूर से आपको डलना डलवाना है। जैसे कि मैंने अपनी कार के अंदर फॉग लाइट्स डलवाए तो उसके लिए मैंने अलग से जो है उसकी वायरिंग डलवाई, जिससे होगा ये कि अगर इन फ्यूचर फॉग लाइट्स के अंदर या वायरिंग के अंदर कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो हमारी जो कंपनी की स्टॉक वायरिंग रहती है उसके अंदर कुछ भी प्रॉब्लम ना आए। तो अभी आप जब भी आ, कोई भी वायरिंग किट डलवाते हो तो उसके अंदर फ्यूज़ जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। अगर यहाँ पर मैं बात करूँ जो ये हीट हो रहा था, अगर इस कंडीशन के अंदर हमारी जो ये कार है इसके अंदर अगर ये फ्यूज़ नहीं लगा रहता तो जो इसकी वायरिंग रहती है वो सारी जो है वो जल सकती थी और उसके कारण जो है कार के अंदर आग लगने के चांसेस भी आपको पता है बढ़ जाते हैं। तो आ, ये आपको जब भी भी कोई भी इलेक्ट्रिकल modification कराओ तो उसके बीच में जो है आपको फ्यूज़ जो है कंपलसरी डलवाना है। अगर ये फ्यूज़ नहीं डलवाते तो काफ़ी सारा जो है हमें नुकसान आ सकता है, जैसे कि हमारी कार की वायरिंग जल सकती है या तो कार के अंदर भी आग लग सकती है। साथ ही में मैंने काफ़ी सारे लोगों को देखा है कि जो अपनी कार के अंदर सपोज़ फॉग लाइट्स नहीं आते तो वो फॉग लाइट्स डलवाते हैं, बट उसकी वायरिंग जो है अपनी कार के मेन जो हेडलाइट का सॉकेट रहता है उससे करवाते हैं। वैसा आपको बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि जो है अपना जो हेडलाइट का सॉकेट रहता है उसके ऊपर ज़्यादा लोड आएगा तो वो भी बंद हो सकता है और मतलब कि जब भी उसके अंदर कोई प्रॉब्लम होगा तो आप अगर अपनी सर्विस सेंटर पे ले जाओगे और उनको पता चला कि ये जो है आपने बाहर से इस टाइप से modification करवाई तो आपकी कार जो है वो वारंटी में से भी वॉइड हो सकती है। तो आप अगर हैवी कोई भी modification कराओ, जैसे कि अपनी फॉग लाइट्स हो गया या सिस्टम हो गया, तो उसके अंदर जो है आप सेपरेटली वायरिंग का ज़रूर से यूज़ करना है। तो अभी जो हूँ मैं आपको बाहर ले जाता हूँ, इसको इसका लोकेशन कहाँ पर रहता है ये मैं आपको दिखाता हूँ और क्या-क्या किया है वो भी मैं बताऊँगा। इसका मैंने जो है वहाँ पर शूट नहीं किया उसलिए क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा कुछ भी काम नहीं था। सिंपली उन्होंने जो है इसकी वायर जो है मतलब कि जो वायरिंग थी अपनी कार की नहीं, जो फॉग लाइट्स की थी, उसके दो वायर जो है वो कट किए और उसके बीच में जो है उन्होंने दूसरा इस टाइप का फ्यूज़ वाला लगाया। प्लस जो इसका वायरिंग का थिकनेस है वो भी ज़्यादा हैवी कर दी। अभी ये पतला है तो क्या होता है कि इतना टाइम जब यूज़ हुआ है तो इसके अंदर के जो वायर्स रहते हैं वो मेल्ट हो जाते हैं या ख़राब हो जाते हैं। तो उसके कारण क्या होगा कि ये जो वायर है वो गर्म हो रहा था और वायर गर्म होने के कारण जो है अपना फ्यूज़ जो है वो बार-बार मेल्ट हो रहा था। तो चलिए अभी मैं आपको बाहर ले जाता हूँ कार के बोनेट के नीचे और वहाँ पर आपको दिखाता हूँ कि ये कहाँ पर लगा हुआ है।
आप यहाँ पर देख सकते हो कार के अंदर आपको ज़्यादा कुछ भी वायरिंग नहीं दिखाई देंगी, मतलब कि जो भी मैंने काम करवाया है वो प्रॉपर जो है वो फिनिशिंग के साथ किया है। जैसे कि यहाँ पर अभी आप देख सकते हो ये इसकी फॉग लाइट्स, फॉग लाइट्स की वायरिंग है, प्लस ये प्रॉपर वायरिंग है, आप देख सकते हो ये फॉग लाइट की वायरिंग है, प्लस यहाँ पर ये जो फ्यूज़ भी लगा हुआ है और ये इसकी मेन रिले भी है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो है इश्यू कहाँ पर आ रहा था। तो ये बेसिकली अपना ये मेन ये फ्यूज़ है। तो इसके अंदर एक पॉइंट जो है वो तो बैटरी का है और दूसरा जो है अपनी रिले के अंदर जाता है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो ये दूसरा वाला उन्होंने जो है फ्यूज़ वाला यहाँ पर सिस्टम किया हुआ है। तो ये अपनी बैटरी के साथ कनेक्ट है और आगे जाके जो ये अपने रिले में वायरिंग आ रही है वहाँ पर ये आप देख सकते हो यहाँ पर उन्होंने कनेक्ट किया। तो होता ये था कि जब भी हमारी कार के अंदर ये बैटरी से डायरेक्ट वोल्टेज लेता है तो फिक्स्ड वोल्टेज ही हमारी कार के अंदर जा सकता है। जैसे कि इसके अंदर 15 एम्पियर का जो है उन्होंने फ्यूज़ लगाया हुआ है। अभी आपको यहाँ पर दिखाई देता हूँ, आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये आप देख सकते हो। तो होगा ये कि 15 एम्पियर से ज़्यादा वोल्टेज जो है वो हमारी ये वायरिंग के अंदर नहीं जाएगा। अभी होता था क्या कि जो ये वायरिंग रहती थी, मतलब कि ये वायरिंग जो है इसका ये पॉजिटिव वायर जो है ये था, ये वाला, ये अंदर से मेल्ट हो गया था, ख़राब हो गया था। इसका वायरिंग की आप क्वालिटी भी आप देख सकते हो, मतलब कि काफ़ी डाउन हो गई थी। तो इसके कारण जो है प्रॉपर रिले के जो हमारे ये रिले हैं उसको प्रॉपर वायर मतलब कि करंट नहीं मिल रहा था। और उसके कारण होता था ये कि हमारी फॉग लाइट एक तो जलते जलते बंद हो जाती थी, प्लस जो इसका फ्यूज़ है वो बार बार मेल्ट हो जाता था और ये जो बीच में ये वायरिंग है ये अपनी गर्म हो जाती थी। तो इन्होंने सिंपली जो है ये दो चीज़ें चेंज करी है, मतलब कि एक जो है अपने बैटरी के साथ कनेक्ट करके ये फ्यूज़ और फ्यूज़ से होते हुए अपनी रिले के अंदर, तो यहाँ पर उन्होंने इस टाइप से अटैच कर दिया। और उसके बाद जो है अभी ये वायर जो है वो बिल्कुल भी गर्म नहीं हो रहा। अभी इतने टाइम मैंने यूज़ किया ये भी गर्म नहीं हो रहा था, बट होता है ये कि जो इसके अंदर ये छोटे-छोटे वायर लगे रहते हैं, ये टाइम जाते जो है ये ख़राब होना स्टार्ट हो जाते हैं, तो उसके कारण जो है ये सारी दिक्कत आती है। तो जब भी आप कोई भी वायरिंग डलवाते हो तो इसका वायरिंग जो है वो अच्छी क्वालिटी का ही आपको डलवाना है, उसके अंदर आपको बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। अभी फ़िलहाल जो है मैं आपको जो है अपना फॉग लाइट जो है एक बार उसको भी मैं जला कर दिखा देता हूँ। तो अभी जो है मैं ये अपना फॉग लाइट जो है इसको मैं ऑन करता हूँ। ये फॉग लाइट की स्विच है, ये ऑन कर दी है और अभी जो है अपने फॉग लाइट जो है वो ऑन हो चुकी है। आप देख सकते हो दोनों फॉग लाइट जो है वो ऑन हो चुकी है। प्लस जो अपना ये वायर है ये भी अभी एकदम नॉर्मल टेम्परेचर रहता है, गर्म नहीं हो रहा है। तो उम्मीद है ये वीडियो जो है काफ़ी आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.